आपने यहाँ पर जिक्र किया अधिवेशन का। अधिवेशन में मैं भी केजरीवाल जो कार्यक्रम भी आम आदमी पार्टी ने चलाया था, उसका दूसरा भाग अब पार्टी शुरू करने जा रही है चार जनवरी से। तो जिस तरह से चुनाव नजदीक आ रहे हैं चौबीस के, ऐसे में जनता के मन में किसका ज्यादा प्रभाव पड़ेगा? अगर arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो जाती है उसका उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा या मैं भी केजरीवाल के जरिए आम आदमी पार्टी वोट जुटा पाएगी?
देखिए, दोनों एक से एक सिक्के के दो पहलू मुझे नज़र आते हैं, क्योंकि अगर आप देखें कि मैं भी केजरीवाल और जिस तरह से उनका जेल जाने की बात हो रही है, देखिए दोनों ही जगह कहीं ना कहीं उनको माइलेज मिलता हुआ नजर आएगा। और ऐसे में arvind kejriwal की अगर आप बात करें लगातार, तो वो ये खुद भी चाहते ही हैं कि जैसे दो तीन बड़े उनके नेता जेल में जा चुके हैं, तो वो भी अगर जेल में जाएंगे तो इससे उनकी पार्टी को फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि इमोशनल कार्ड के सहारे वो ये बात कहते हुए नजर आएंगे कि देखिए हमारे तमाम बड़े नेताओं को जेल में डाला, खुद जो जनता का चुनाव मुख्यमंत्री उसको भी उठाकर जेल के अंदर बंद कर दिया। तो ऐसे में जो एक पॉलिटिकल, अ, कह सकते हैं जो फ़ायदा लेने की बात है, लाभ लेने की बात है, उसमें केजरीवाल अपने आप को आगे रख रहे हैं और किसी भी, अ, मौके, अ, कह सकते हैं किसी भी तरह से वो कोई मौका BJP को देना नहीं चाहते हैं। इसीलिए लगातार वो इस तरह का माहौल बना रहे हैं कि मेरे खिलाफ जितने भी षड्यंत्र हो रहे हैं, साजिश हो रही है, वो लगातार BJP कर रही है, वो लगातार ईडी के जरिए करवाया जा रहा है, वो लगातार सीबीआई के जरिए कर, करवाया जा रहा है। तो ऐसे में वो जो भी बात कह रहे हैं वो कहीं ना कहीं उनको पॉलिटिकल फ़ायदा पहुँचाए, पहुँचे या उनकी पार्टी को प-, फ़ायदा पहुँचे, इसी मद्देनज़र सारी बातें कहते हुए नजर आ रहे हैं। और मुझे जहाँ तक लग रहा है कि अगर कल वो नहीं जाते हैं तो हो सकता है कि तमाम तरह से ईडी उनसे एक बार फिर घर, घर जाकर पूछताछ करे और आने वाले दिनों में अगर वो लगातार इसको इग्नोर करते हैं, जैसा हम देख रहे हैं कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगातार उन्होंने भी, अ, जो है समन को इग्नोर किया है, लेकिन एक समय के बाद आपको फिर, अ, जो है पेश होना पड़ता है और आपकी गिरफ्तारी भी संभव है। तो ऐसे में केजरीवाल अभी से माहौल बना रहे हैं कि देखिए मेरा कोई कसूर है नहीं, मैंने कोई गलती की नहीं है, मेरे से बेहतर ईमानदार कट्टर ईमानदार मेरे से कोई दुनिया में है ही नहीं, तो आप बिला वजह का मुझ पर आरोप और इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो ऐसे में वो ये सब बातें कहकर कहीं ना कहीं अपनी छवि को और एक तरीके से आम आदमी पार्टी को वो मजबूत करना चाहते हैं, ताकि जो उनका वोट है वो किसी भी सूरत में उनके जेल जाने के बावजूद भी उनसे, अ, जो है हटे ना, उनसे दूर ना जाए, ताकि उनको जो फ़ायदा अब तक होता रहा है चुनावों में वो कहीं भी, अ, जो उनके पास से दूर ना जाए, क्योंकि अब तो उनके पास एमसीडी में भी सरकार है, दिल्ली राज्य सरकार में पहले से ही है। तो ऐसे में जो सात सीटें दिल्ली की हैं उसमें से चार से पाँच सीटें जो जीतने का लक्ष्य है, मुझे लगता है उसको अब पाने के लिए वो सारी तिकड़म करते हुए नजर आ रहे हैं।